वेल आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं आप सभी से fnaf S B के एक और कैरेक्टर की, यानी कि roxanne wolf की, अका रॉक्सी की। और अगर आपको पसंद है इस तरह का कंटेंट तो आपको पता है क्या करना चाहिए। जी हाँ, चैनल को सब्सक्राइब। तो चलिए शुरू करते हैं। कृपया इस बात पर ध्यान दीजिए और जिन्हें पता है मैं क्या बात करने वाला हूं आप सभी से, तो इस बात को इग्नोर कीजिए। अगर आपने इससे पहले की वो सभी तमाम वीडियोस नहीं देखी हैं, यानी कि स्टोरी और कैरेक्टर एक्सप्लेनेशन वाली वीडियोस और फनैफ यूनिवर्स में फनैफ वन, फनैफ टू और फनैफ थ्री की वीडियोस अगर नहीं देखी हैं तो जाके देख लेना, आपको बेहद मज़ा आएगा। वाकई स्टोरी को समझना आपके लिए बेहद ज़रूरी है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और आई बटन में दे रखा है, तो जाके ज़रूर देखें और इस वीडियो के मजे लें। Roxanne Wolf details. Security breach में roxanne wolf अका रॉक्सी एक फीमेल कैरेक्टर है जो देखने में एक वुल्फ यानी कि भेड़िया है, वो भी फीमेल, जो फ्रेडी के बैंड में गिटार बजाती है। वेल, कुछ लोग सोच रहे होंगे कि विकास आखिर तू बोल क्या रहा है, लेकिन दोस्तों गिटार भी एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है और गिटार तो है ही, जिसे जनरली हर कोई जानता है, लेकिन गिटार को नहीं, मैं भी कहाँ जानता था। रॉक्सी को देखें तो उसकी स्किन और बाल ग्रे रंग के हैं, जिसकी आंखें येलो है और बैंगनी रंग की लाली लिपस्टिक लगाती है, जिसके चेहरे पर काली मूछे जैसी आकृति बनी हुई है और हाथ पैर के नाखून ग्रीन, जिसने बैंगनी रंग के टाइगर प्रिंटेड कफ भी पहने हुए हैं और साथ में उसने दोनों कानों में एक एक रिंग भी पहनी हुई है और उसके दांत और हाथों के नाखून चाकू से भी ज़्यादा तेज हैं। जिसकी कॉस्ट्यूम को अगर हम ध्यान से देखें तो सेवेंटी और एटीज़ के दशक के बैंड से काफ़ी मिलती जुलती है। तो चलिए अब रॉक्सी के बारे में जानते हैं। Roxanne wolf explain. Roxy बहुत गुस्सेल एनिमेट्रॉनिक्स है जो अपने आप को बार बार शीशे में देखना पसंद करती है और वो बालक ग्रेगरी को अपने से ज़्यादा समझदार मानती है, वरना ये जंतुओं के बीच अपना ये बंदूक कैसे निकल पाता, जो बालक ग्रेगरी को ताना मारती रहती है जैसे तुम्हारा कोई दोस्त नहीं है, तुम्हारी कोई परवाह नहीं करेगा और याद भी नहीं। बच्चे के साथ ऐसा सलूक, that's not good. Roxy का ए आई भी काफ़ी ज़्यादा एडवांस है और वो बात भी ज़रूरत से ज़्यादा करती है और उसको हमेशा ये डर खाए रहता है कि बालक ग्रेगरी कहीं मेरा फेस ना खराब कर दे। ये सोचकर वो हमेशा रोती रहती है। हद है सोच सोच के ही रोना। और साथ में वो ये भी नहीं चाहती है कि कोई भी उसका दोस्त उसे रोते हुए देखे, इसलिए जब फ्रेडी उसके रूम में आता है तो वो फ्रेडी को बाहर निकलने को कहती है। और रॉक्सी का पिज्जा प्लेक्स में रॉक्सी रेसवे नाम का एक रेस ट्रैक भी है जहां बच्चे टॉय कार्स चला सकते हैं, जिसके साथ में रॉक्सी का एक ब्यूटी सलून भी है जो शायद बच्चों के लिए हो। और एक सीन में बालक ग्रेगरी टॉय कार का इस्तेमाल करके वो रॉक्सी को बहुत बुरी तरह से घायल कर देता है, जिससे उसके अंदर का एंडोस्केलेटन भी दिखने लगता है और बालक ग्रेगरी उसकी आंखें निकाल लेता है, जिससे वो ब्लाइंड हो जाती है और उसकी आंखें वो फ्रेडी में लगाने जा ही रहा होता है। और तभी रॉक्सी उठ जाती है और बालक ग्रेगरी की आवाज़ या कदमों की आहट भर से ही वो उस पर हमला कर देती है और इस बीच वो पूरे टाइम रोते रहती है, जो अगर बालक ग्रेगरी को पकड़ लेती तो उसे वहीं मार देगी। फिर ग्रेगरी बचते हुए एक फायर चेंबर में आ जाता है जहां उसकी बॉडी जलती रहती है, जिसको छोड़कर बालक ग्रेगरी आगे चला जाता है। जिसके बाद रॉक्सी हमें ट्रू एंडिंग में दिखती है, जिससे ये बात साफ हो जाती है कि रॉक्सी उस फायर चेंबर से बच गई होगी, जभी तो वो इस एंडिंग में आ सकी, वरना वो यहाँ नहीं होती। और फिर फ्रेडी बालक ग्रेगरी इस एरिया को जला के राख कर देते हैं, तो शायद बर्न ट्रैप और ब्लोब के साथ रॉक्सी भी जल गई हो, क्योंकि इस सीन के बाद वो हमें कहीं नजर नहीं आती। तो हम कह सकते हैं कि पिज्जा प्लेक्स के साथ उसका भी खेल यहीं खत्म हो गया हो, और वैसे भी वो ब्लाइंड है तो चाके भी यहाँ से नहीं निकल सकती, लेकिन उसको एक बार भी मरते हुए नहीं देखा तो शक तो बनता है। तो हम मे भी कह सकते हैं कि डेवलपर्स उसको सिक्योरिटी ब्रीच के अगले चैप्टर में ला सकते हैं, क्योंकि संभावना कुछ भी हो सकती है। और शायद से मेरे हिसाब से फॉक्सी को रॉक्सी में बदला गया है, क्योंकि फॉक्सी के पहले के कारनामे बिल्कुल भी अच्छे नहीं थे, जिसकी वजह से उसको रॉक्सी में बदल दिया गया और वो ज़्यादा फेमस भी नहीं था, जिससे फैज़बेयर एंटरटेनमेंट का फ़ायदा नहीं हो रहा था। इसलिए उसकी जगह सिक्योरिटी ब्रीच में Roxanne Wolf अका रॉक्सी को लॉन्च किया गया और रॉक्सी के नाम में ही हमें फॉक्सी का हिंट भी मिलता है, क्योंकि ये दोनों नाम काफ़ी सिमिलर हैं और रॉक्सी ही ऐसा कैरेक्टर है जो अपनी आंखों से दीवार के पार भी देख सकती है, पर वो फ्रेडी में छुपे बालक ग्रेगरी को क्यों नहीं देख पाती? वेल, इसका जवाब तो डेवलपर भी नहीं दे पाए, पर मेरे हिसाब से ये हो सकता है कि रॉक्सी दीवार के पार तो देख सकती है, लेकिन किसी बॉडी के अंदर नहीं देख सकती है और इसलिए वो किसी कैरेक्टर के अंदर नहीं झांक सकती है। और हाँ, रॉक्सी पिज्जा प्लेक्स में बालक ग्रेगरी को इतनी जल्दी आखिर ढूंढ कैसे लेती है, क्या कारण है? वेल, कारण ये है कि उसकी सूंघने की क्षमता काफ़ी ज़्यादा तेज है, क्योंकि उसके पास रियल वुल्फ की एबिलिटी भी है। आपको क्या लगता है कि रॉक्सी एनिमेट्रॉनिक्स के अंदर आखिर क्यों नहीं देख पाती? वेल, अपनी ये थ्योरी कमेंट सेक्शन में साझा ज़रूर करें ताकि हम सभी को पता चल सके इस बारे में। और अगर आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के बीच में दबा के शेयर करें ताकि उन्हें भी इस वीडियो के बारे में नहीं, वीडियो के अंदर जो कंटेंट है उसके बारे में पता चल सके। और अगर आपके मतलब का कंटेंट मेरे चैनल पे मिलता है यानी कि red gaomer पर, तो हमारी फैमिली में ज़रूर जुड़ें ताकि आपको इस तरह का कंटेंट मिलता रहे लगातार ज़बरदस्त तरीके से दबा के मिलता रहे। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।